Hey and welcome to my channel, this is Megha and you're watching Megha's Beauty Land So, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगे साथ ने शेयर करने जा रही हूँ Lekme 925 Natural Aloe Aqua Gel का Review ये जो Lekme का 925 Aloe Vera Gel है इसका MRP दूसरे मार्केट में जो बॉपलर Aloe Vera Gel के ब्रैंड है लाइक पतांचली उससे थूड़ा सा ज्यादा है So, ये प्रोड़क इतना प्राइजी क्यों है और इस प्रोड़क के लिए इतना पे करना क्या वर्थ है उसको जानने के लिए प्लीज कीप ऑन वाचिंग दिस वीडियो So, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेक शूर आप इस चैनल को सस्क्राइब कर ले और इसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर ले So, इस लेक में आलोवेरा जेल में आपको दो साइज मिल जाएंगे जो की है 50 ग्राम और 100 ग्राम So, first point है price and packaging तो चले बात कर लेते हैं इस अलोवेरा जेल के price and packaging की So, इस अलोवेरा जेल का MRP है 200 ग्राम और 350 ग्राम और 100 ग्राम अगर आप इस अलोवेरा जेल को Amazon या पनाइकर की sales से purchase करोगे तो आपको ये अलोवेरा जेल 50 ग्राम वाला 150 रूपीज में and 100 ग्राम वाला 250 में easily मिल जाएगा मैं आपको best buying link description box में दे दूंगी आप वहाँ से भी इस product को purchase कर सकते हो आप इस अलोवेरा जेल को as a primer भी use कर सकते हो तो ये product काफी affordable हो जाता है और आप इस अलोवेरा जेल को as a multitasker भी use कर सकते हो वो कैसे वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगी तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस अलोवेरा जेल की packaging की अगर हम बात करें इस अलोवेरा जेल की outer packaging की तो कुछ इस type का box आपको मिल जाएगा जो कि बहुत जिल्दा cute and radiant looking है और इस box के अंदर आपको मिल जाएगा यह टब जिसमें कि आपको अलोवेरा जेल मिल जाएगा तो इस टब को open करने पर आपको यह transparent color का अलोवेरा जेल मिल जाता है इसमें अब इस अलोवेरा जेल को मैं अपने हैंड पर आपको अप्लाई करके दिखा देते हूं यह बहुत इसली आपकी skin में अब्सॉर्ब हो जाएगा और एक smooth सा texture आपको provide करेगा अगर हम बात करें इस अलोवेरा जेल के hygiene wise packaging की इस अलोवेरा जेल की packaging में बहुत ज़्यदा hygiene और easy to use नहीं लगती है क्योंकि जो भी tub बाले products होते हैं उनको use करने के लिए आपको every time clear spoon या spatula की ज़रुरत पड़ती है so comparing to our tube packaging यह थोड़ा सा inconvenient हो जाता है use करने के लिए so चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस अलोवेरा जेल के texture and application की so अब मैं इस अलोवेरा जेल को आपको अपने face पे भी apply करके दिखा देती हूँ तो इसका जो texture है वो काफी smooth and light weighted है तो इसको apply करने के बाद में आपको बहुत ज़दा light weighted and smooth फील होगा और बिल्कुल भी sticky सी feeling नहीं आएगी जैसा कि और अलोवेरा जेल में आपको feel होता है next point is ingredient list अगर हम बात करें इस अलोवेरा जेल के ingredient list की तो सारी ingredient list आपको इस अलोवेरा जेल के box में मिल जाएगी so next point is cell 5 तो आपको इस अलोवेरा जेल पे 2 years की shelf 5 मिल जाएगी so आज इस मेकप लोग को create करने के लिए मैंने इस अलोवेरा जेल को as a primer यूज किया है क्योंकि market में आपको 300 या फे 200 की range में कोई भी primer नहीं मिलेगा so finally in the end of this video I will highly recommend this aloe vera gel so next point is क्या हम इस अलोवेरा जेल को as a multitasker use कर सकते हैं तो I will say yes आप इस अलोवेरा जेल को as a moisturizer, as a day cream, as a massage gel और as a primer भी use कर सकते हो so ये था आज का वीडियो, I hope ये वीडियो आपको परसंद आया होगा if so, please hit like, share and subscribe to my channel आप इस वीडियो को अपने friends and family के साथ में share भी कर सकते हैं so मिलते हैं इसी तरीके के एक और amazing वीडियो के साथ में दल दल, bye कर सकते हैं